क्या आप जानते हैं दुनिया में दो मिलियन लोग यानी 20 लाख लोगों की मौत लिवर डिसऑर्डर की वजह से होती है। अगर हम इंडिया में बात करें तो इन दो मिलियन लोगों में से 20% लोग इंडिया से ही आते हैं। ये तो मैं आपको डेथ का डेटा बता रहा हूँ। अगर मैं बात करूं कि इंडिया में कितने लोग लिवर डिसऑर्डर से परेशान हैं तो डेटा चौंकाने वाला है। इंडिया में लगभग 38% लोग यानी एक तिहाई लोग आज लिवर की किसी ना किसी बीमारी से परेशान हैं। लिवर डिजीज में कई तरह के लक्षण मिलते हैं, जैसे भूख का ना लगना, बार-बार उल्टी का मन होना, खाना खाने के बाद सीधी तरफ पेट में दर्द होना, सुई चुभोने जैसा पेन होना, मुंह का कड़वा रहना, थकान रहना और भी कई सारे ऐसे लक्षण आपको मिल जाते हैं। लिवर से रिलेटेड इतनी समस्या होने के बाद भी मॉडर्न साइंस में इसकी बहुत ही लिमिटेड मेडिसिन अवेलेबल है, जिसकी वजह से डॉक्टर के हाथ बन जाते हैं ट्रीटमेंट करने में। लेकिन अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद में ऐसी कई सारी हर्ब्स बताई गई हैं जो आपके लिवर की हेल्थ को बढ़ाती हैं, आपके लिवर की हेल्थ को प्रमोट करती हैं और आपके मेटाबॉलिज्म को तेज़ करने में मदद करती हैं। इसमें सबसे पहली हर्ब आती है कालमेघ। कालमेघ को आयुर्वेद में कफ पित्त दोष शामक बताया गया है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है आयुर्वेद में कि लिवर सेल को स्टिमुलेट करती है, यानी लिवर मेटाबॉलिज्म को तेज करती है। इसके साथ साथ ये पित्त को कम करती है, मतलब पित्त दोष यानी बाइल जूस जो आपके गॉल ब्लैडर से निकलता है उसकी भी सिक्रीशन को बढ़ाती है। कालमेघ पर कई रिसर्च हुई हैं, उनमें से एक रिसर्च है C C L four compound पर। C C L four compound वो कंपाउंड है जो लिवर में इंजरी कॉज करता है, यानी लिवर के सेल को नुकसान पहुंचाता है। कालमेघ C C L four compounds को मारकर हमारे लिवर सेल्स को प्रोटेक्ट करता है और उसकी स्टिमुलेशन को बढ़ाता है। अब दूसरी हर्ब की बात करूं तो दूसरी हर्ब आती है कटुकी। कटुकी को आयुर्वेद में पित्त शामक बताया गया है। रिसर्चेज में ये पाया गया है कि जब कटुकी को सिलिमरीन, सिलिमरीन एक ऐसी ड्रग है जो मॉडर्न साइंस में फैटी लिवर में दी जाती है, जब इसके साथ कंपेयर किया गया तो दोनों के इफेक्ट लगभग सेम आए, लेकिन सिलिमरीन को लेने के कई सारे साइड इफेक्ट मिलते हैं, पर कटुकी को लेने के कोई साइड इफेक्ट आपके अंदर नहीं आते हैं। अब हम तीसरी हर्ब की बात करें तो तीसरी हर्ब है भूमि अम्लकी। भूमि अम्लकी को आयुर्वेद में लिवर पर होने वाले दुष्प्रभाव में यूज करने के लिए बताया गया है। दुष्प्रभाव का मतलब हम यहां समझ सकते हैं कि जो फ्री रेडिकल से लिवर पर डैमेज होता है उसमें भूमि अम्लकी का यूज करना बताया गया है। भूमि अम्लकी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है जो फ्री रेडिकल्स को खत्म कर हमारे लिवर सेल्स को बचाती है। इसी तरह और बहुत सारी हर्ब्स आयुर्वेद में बताई गई हैं जो लिवर की हेल्थ को प्रमोट करने में मदद करती हैं। myUpchar ने इन बढ़ती हुई लिवर की समस्याओं को देखते हुए इन सभी हर्ब्स जो लिवर के ऊपर काम करती हैं और जो मेडिकली प्रूवन हो चुके हैं, उन सभी हर्ब्स के एक्सट्रैक्ट को निकाल कर और उनको प्रॉपर कंसंट्रेशन में मिलाकर बनाया है myUpchar यकृतास कैप्सूल। myUpchar ने यकृतास कैप्सूल को डॉक्टर की सलाह के बाद कई सारे पेशेंट को दिया। तीन महीने तक यकृतास कैप्सूल के रेगुलर इस्तेमाल के बाद देखा गया कि पैंसठ परसेंट लोग जिनमें लिवर डिजीज के सिम्टम्स थे, उनके सिम्टम्स बिल्कुल ही ख़त्म हो गए हैं और 30 परसेंट लोगों में देखा गया कि जो सिम्टम्स थे उनमें बहुत ज़्यादा कमी आई है। अगर आपको भी लीवर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आज ही इस्तेमाल करें myUpchar यकृतास कैप्सूल।